हेलो गाइस, आप सभी का बाला की रसोई यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज की रेसिपी है गोभी, मटर और मशरूम की मसालेदार सब्ज़ी बनाना। तो आइए स्टार्ट करते हैं गोभी, मटर और मशरूम की मसालेदार सब्ज़ी। आज हम बनाएँगे गोभी, मशरूम और मटर। ये मैंने 500 ग्राम गोभी ली है और ये मैंने दो पैकेट मशरूम के लिए हैं और एक बाउल हमने मटर लिए हैं। इनको मैंने हल्का सा बॉईल कर लिया है। चार हरी मिर्च 10 से 15 हमने लहसुन की कलियाँ, एक अदरक का टुकड़ा, चार प्याज और दो बड़े टमाटर लिए हैं। और ये मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है और नमक अपने स्वाद अनुसार लिया है। तो आइए बनाते हैं। ये मैंने एक मिक्सी का जार लिया है, इसमें मैं ये लहसुन के कलियाँ डाल दूँगी, साथ ही मैं ये प्याज डालूँगी इसमें। और इन्हें मैं बारीक पीसकर तैयार कर लूँगी। ये मेरे प्याज लहसुन पीसकर तैयार हो चुका है। ये मैंने एक कढ़ाई ली है, कढ़ाई के अंदर मैं ऑयल डालूँगी, ऑयल को गर्म होने दूँगी। हमारा गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें आधा चम्मच जीरा डाल दूँगी। जीरा हमारा चटकने लगा है, जीरा हमारा भुन चुका है। अब मैं इसमें ये प्याज का पेस्ट डाल दूँगी। अच्छे से प्याज को भून लूँगी। और जब तक हमारे ये प्याज भुनते हैं तब तक मैं ये अदरक को बारीक कट करके मिक्सी के जार में डाल दूँगी और साथ ही मैं इसमें ये टमाटर कट कर लूँगी। और इसके अंदर ये हरी मिर्च भी ऐड कर दूँगी और इसको मैं बारीक पीस के तैयार कर लूँगी पेस्ट को। और ये हमारे टमाटर, अदरक और हरी मिर्च पीसकर तैयार हो चुकी है। इधर हमारे प्याज भुनने लगे हैं।
प्याज हमारे भुन चुके हैं। अब मैं इसमें ये मसाले डाल दूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब मैं इसमें ये टमाटर, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट डाल दूँगी और साथ ही मैं इसमें थोड़ा पानी डाल दूँगी। मसाला हमारा भुनने लगा है मसाला। मसाला हमारा भुन चुका है। अब मैं इसमें ये मशरूम डाल दूँगी। मैंने मशरूम को अच्छे से धो लिया था और इसे एक मशरूम के चार टुकड़े करे हैं। साथ ही मैं इसमें ये मटर डाल दूँगी और अब मैं इसके अंदर ये गोभी डाल दूँगी। गोभी को मैंने गर्म पानी में धो लिया था। ये हमारी गोभी अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डाल दूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी फिर से। और इसे मैं ढक के स्लो गैस पे 15 से 20 मिनट तक पकने दूँगी। तो आइए चेक करते हैं हम अपनी सब्ज़ी को। और ये बनकर हमारी सब्ज़ी तैयार हो चुकी है। अब मैं इसमें हरा धनिया डाल दूँगी और इसे अच्छे से मिक्स करूँगी मैं सब्ज़ी को। ये अच्छे से मसालेदार बनकर तैयार हो गई है हमारी सब्ज़ी। अब मैं इसमें गरम मसाला डालूँगी। मैं इसमें चौथाई चम्मच गरम मसाला डाल रही हूँ और अच्छे से मिक्स कर दूँगी। गैस को मैं बंद कर दूँगी और एक बाउल में मैं इसे सर्व कर लूँगी। ये हमारी गोभी, मटर और मशरूम की सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।